हेलो दोस्तों, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं कि कैसे अपने इम्यूनिटी सिस्टम को जल्दी स्ट्रांग करें। तो दोस्तों बने रहिएगा इस वीडियो में लास्ट तक। अगर हमें कोई भी डिजीज़ क्रिएट होती है या कोई भी प्रॉब्लम अपनी बॉडी में महसूस होती है, जैसे कि अस्थमा है, बीपी हाई या लो की प्रॉब्लम है, कैंसर है, डायबिटीज़ है, अर्थराइटिस है, हेयर फॉलिकल्स प्रॉब्लम है, एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है, स्किन डल महसूस हो रही है या बार बार थकान महसूस होती है, बार बार बीमार होते हैं। दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको क्रिएट होती हुई नज़र आए अपनी बॉडी में तो समझ लो अपना इम्यूनिटी सिस्टम वीक हो गया है। दोस्तों अगर बीमारियों से बचना है तो हमें अपने इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना होगा। इम्यूनिटी सिस्टम को किस तरीके से स्ट्रॉन्ग करें, कैसे क्या करना होगा इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ये मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। इस वीडियो को लास्ट तक लगातार ज़रूर देखें। दोस्तों अगर हमको अपना इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना है तो मैंने फाइव रूल्स बताए हैं, उन पर फोकस करिए, उन्हें फॉलो करिए। डेफिनेटली हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत जल्दी स्ट्रांग हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कौन से हैं वो फाइव रूल्स। तो रूल्स नंबर वन है, हमको दिन में चार से पाँच लीटर पानी पीना है। पानी जितना ज़्यादा पिएंगे उतना ही हमारी बॉडी अच्छा डिटॉक्सिफिकेशन करेगी, बॉडी से जो भी गंदगी है वो बाहर निकल जाएगी और हमको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी नहीं रहेगी। तो समझ लें हमारा इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होने वाला है। दोस्तों पानी हम सुबह के टाइम गुनगुना पानी पिएं तो ज़्यादा अच्छा रहता है और दिन में नॉर्मल पानी पिएं तो अच्छा रहता है। सो फ्रेंड्स, चार से पाँच लीटर पानी पीते रहें, रेगुलर पीते रहें, हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत जल्दी स्ट्रांग हो जाएगा। Rule number two, rule number two है, इसमें दोस्तों हमें कम से कम एक घंटे का डेली एक्सरसाइज एंड योगा करना है। डेली एक्सरसाइज और योगा करने से हमारी बॉडी के अंदर जो भी बैक्टीरिया वायरस मरे पड़े हैं, जो भी बैक्टीरिया वायरस की डेड बॉडी हमारी बॉडी में स्टोर है, वो हमारे डिटॉक्सिफिकेशन के साथ बॉडी से आउट हो जाती है। हमारे बॉडी के सारे के सारे ऑर्गन्स काम करते हैं, इसलिए डेली एक घंटे एक्सरसाइज ज़रूर करें। रूल नंबर थ्री, दोस्तों हमें अपनी डाइट को प्रॉपरली मेंटेन रखना है। डाइट मेंटेन में हमें क्या-क्या ऐड करना है, डाइट में हमें क्या-क्या ऐड नहीं करना, ये जानते हैं। तो दोस्तों हमें अपनी डाइट में 50% फाइबर और सैलेड को इस्तेमाल करना है, ड्राई फ्रूट्स को इस्तेमाल करना है, ताज़े फल, रसदार फलों को इस्तेमाल करना है। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा हम सलाद और फलों का इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बॉडी अच्छे से डिटॉक्सिफिकेशन करती है और इम्यूनिटी सिस्टम बहुत जल्दी स्ट्रांग होता है। सो दोस्तों अपना इस डाइट के साथ साथ हम और भी बहुत सारी चीज़ें अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं, जैसे कि विटामिन सी। विटामिन सी के लिए हम नींबू ऐड कर सकते हैं। नींबू हम हल्के गुनगुने पानी में निचोड़ कर भी पी सकते हैं या अपने सलाद या खाने के साथ भी मिक्स कर सकते हैं। दोस्तों अगर नींबू नहीं तो हम आंवला भी ले सकते हैं। आंवला भी विटामिन सी का भरपूर स्रोत होता है। दोस्तों इसके साथ साथ हम और भी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे जिनसे हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत तेज़ी से स्ट्रांग होता है, जैसे कि हल्दी है। हल्दी पाउडर को हम हल्के गुनगुने पानी या हल्के गुनगुने दूध में मिक्स करके सोते टाइम पीते हैं तो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। अगर हम हल्दी के साथ साथ अश्वगंधा पाउडर गुनगुने दूध या गुनगुने पानी में मिक्स करके लेते हैं तो दोस्तों हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत तेज़ी से स्ट्रांग होता है। इसके साथ साथ अगर हम नीम गिलोय पाउडर या नीम गिलोय का काढ़ा रेगुलर बेस पे पीते हैं तो भी हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत जल्दी से स्ट्रांग होता है। दोस्तों ये रही हमारी डाइट। इस डाइट को रेगुलरली 20 से 30 दिन के लिए फॉलो करें, आपको महसूस हो जाएगा 20 से 30 दिन में हमारी बॉडी में कितने सारे चेंजेज आए हैं, हमारा इम्यूनिटी सिस्टम कितने हद तक स्ट्रांग हो चुका है। सो दोस्तों नेक्स्ट रूल है वो है हमको प्रॉपरली 7 से 8 घंटे की अच्छी नींद लेनी है।
अच्छी नींद लेनी है, स्ट्रेच फ्री रहना है, क्योंकि दोस्तों अगर हम स्ट्रेच में रहते हैं तो हमारी बॉडी रिलैक्स फील नहीं करती, हमारी बॉडी के ऑर्गन्स अच्छे से काम नहीं करते, हमारी बॉडी की बहुत सारी सेल्स डैमेज होने लगती हैं। इसलिए दोस्तों अच्छे से प्रॉपर नींद लेंगे। जब हम अच्छी नींद लेते हैं सात से आठ घंटे की, तो हमारी जो डेड सेल्स हैं वो बॉडी से पास आउट हो जाती हैं और जो भी न्यू सेल्स हैं वो रिकवर होती हैं और भी न्यू सेल्स बनती हैं। तो दोस्तों अगर अपने इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना है, तेज़ी से स्ट्रॉन्ग करना है, तो ये फाइव रूल्स हमें फॉलो करने होंगे। इन फाइव रूल्स को रेगुलरली हम एक से दो महीने भी यूज कर लें तो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग हो चुका होगा, बहुत तेज़ी से स्ट्रॉन्ग होगा, बहुत जल्दी ग्रो करेगा हमारा इम्यूनिटी सिस्टम। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करें। तो दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.